चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं आगे की ओर और फटाफट हम लोग देखते हैं कि आज किस lecture में क्या खास होने वाला है। चलिए तो देखते हैं कि आज हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। पहला जो है हम लोग पढ़ेंगे आज combination of resistors, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्यों करते हैं ये जानना और उसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशन क्या है ये भी हम लोग देखने वाले हैं। उसके बाद हम लोग देखेंगे combination में कितने टाइप का combination यूज़ किया जाता है, series combination है, parallel combination है, और उसके बाद हम लोग देखेंगे कि आखिर इस टाइप के combination से किस प्रकार के combination में हम लोगों को क्या-क्या फ़ायदा मिलता है और क्या नुकसान होता है, और इससे रिलेटेड जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स हैं उसको भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहला जो टॉपिक आता है कि आखिर हम लोग combination करते ही क्यों है। तो होता ये है कि देखिए हम लोग प्रैक्टिकल अप्रोच को लेते हैं। एक रजिस्टर जो डिज़ाइन किया जाता है, आपने अभी तक रेजिस्टेंस को जरूर पढ़ा हो। रेजिस्टेंस क्या है, एक प्रॉपर्टी है मटेरियल का जिसके कारण वो अपोज करता है करंट के फ्लो को, ठीक है। और इस प्रॉपर्टी का यूज करके जब हम लोग कोई सर्किट एलिमेंट डिज़ाइन करते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं रजिस्टर। तो कंपनियां जो होती हैं अलग-अलग वैल्यू की रजिस्टर तैयार करती हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको ये जानना है कि जो अलग-अलग कंपनी होती है, क्योंकि कोई भी एलिमेंट होगा कहीं ना कहीं डिज़ाइन किया जाएगा और एक बार डिज़ाइन करने के बाद उसके वैल्यू में चेंजेस कर पाना पॉसिबल नहीं होता है। वैसे ऐसे हम लोग ये भी जानेंगे कि रजिस्टर दो टाइप का होता है, हमने पहले देखा भी है। एक जिसका फिक्स वैल्यू होता है उसके वैल्यू को चेंज कर पाना पॉसिबल नहीं है, और एक दूसरा जिसको के वैल्यू को हम लोग क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। जैसे हमने पिछले वीडियो सब में देखा है, आ, जो रियोस्टैट था या ट्रिमर, ये सब जो था, ये सब हमारा वेरिएबल रजिस्टर था। तो आपको ये सिर्फ ध्यान देना है कि एक बार कोई डिवाइस जब बन जाता है तो या तो उसके वैल्यू में कोई चेंज नहीं किया जा सकता है, और या फिर एक सर्टेन रेंज तक ही हम लोग उसमें चेंज कर सकते हैं। वो डिपेंड करेगा कि उसको बनाया कैसे गया है, ठीक है। तो फिक्स जो रजिस्टर है उसके वैल्यू में हम लोग चेंज नहीं कर सकते, और जो वेरिएबल रजिस्टर है उसको एक रेंज तक में ही हम लोग चेंज कर सकते हैं। कई बार जब हम लोग प्रैक्टिकल एप्लीकेशन की बात करते हैं तो कई बार ऐसा सिचुएशन आता है कि वैसे वैल्यू जो एक कंपनी डिज़ाइन करती है उस रेजिस्टेंस वैल्यू का हम लोग को रिक्वायरमेंट नहीं होता हमारे सर्किट में। मान लीजिए कि एक कंपनी जो है वो बनाती है फाइव ओम, टेन ओम या ऐसे करके फिफ्टी ओम, हंड्रेड ओम या ऐसा रेजिस्टेंस बनाती है, और मान लीजिए कि हम लोगों को अब बीच का कोई वैल्यू चाहिए, ठीक है, तो हम लोग फिर कैसे प्रोड्यूस करेंगे, है ना। कई बार हम लोग को सर्किट में उसकी ज़रूरत पड़ जाती है, तो इसीलिए हम लोग अगर कोई भी वैल्यू, डिज़ायर्ड वैल्यू का जो रेजिस्टेंस है उसको अचीव करने के लिए हमारे पास जो है, आ, ये एक तरह से थ्योरी, थ्योरी है हमारे पास, और उसके द्वारा जो है हम लोग समझ जाएँगे, फिर कैसे हम लोग करते हैं ये भी जान लेंगे। ठीक है, तो देखिए हम लोग को जैसे मान लीजिए कि हम लोग रजिस्टर, आप जानते हो सिंबल ऐसा यूज किया जाता है। series combination में क्या होता है कि साइड बाय साइड जो है रजिस्टर सबको ऐसे कनेक्ट किया जाता है। सपोज इसका वैल्यू है आर वन और इसका वैल्यू है आर टू, तो अब जो ओवरऑल इन दोनों पॉइंट के बीच हमको इफेक्टिव रेजिस्टेंस मिलेगा वो मिलेगा R one plus R two. इस टाइप का जो combination होता है इसको हम लोग कहते हैं series combination. series combination में क्या होगा कि जो इफेक्टिव रेजिस्टेंस है उसका वैल्यू जो है हमको ज़्यादा मिलेगा। ठीक है, तो कई बार ऐसा है जैसे कि हमारे पास एक फाइव ओम है और एक थ्री ओम का रेजिस्टेंस है और हमको चाहिए क्या एट ओम का रेजिस्टेंस का रिक्वायरमेंट है, तो हम लोग सिंपली क्या करेंगे, इसको सीरीज में कनेक्ट कर देंगे तो हम लोग को एट ओम का रेजिस्टेंस जो है वो मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से हम लोग क्या सीखे कि हम लोग क्या कर सकते हैं, आ, अगर रेजिस्टेंस का वैल्यू बढ़ाना हो तो हम लोग series combination प्रेफर करेंगे। और आगे चल के जब हम लोग देखेंगे तो उसमें जब parallel combination में क्या होता है कि resistors को ऐसे साइड बाय साइड कनेक्ट किया जाता है। ठीक है, तो ऐसे साइड बाय साइड आप कनेक्ट करते हो तो इस combination में देखिएगा इन दोनों पॉइंट के बीच अब इफेक्टिव रेजिस्टेंस अगर हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो ये जो आएगा वो कम आता है। ठीक है, जैसे हम लोगों को क्या करना है, एक फाइव ओम का रेजिस्टेंस है और हमारे पास है सपोज टेन ओम का है, और हम लोग को जो रेजिस्टेंस चाहिए वो लेस देन फाइव ओम चाहिए। जो रिक्वायर्ड रेजिस्टेंस है वो फाइव से कम होना चाहिए। तो इस सिचुएशन में हम लोग क्या करते हैं कि रेजिस्टेंस को जो भी रजिस्टर होगा उसको हम लोग पैरेलल में कनेक्ट करेंगे। ठीक है, तो पैरेलल में जो इफेक्टिव रेजिस्टेंस आएगा वो उसमें जो सबसे छोटा वैल्यू होगा, जैसे इस कंडीशन में फाइव ओम है, इससे भी कम आएगा। तो रेजिस्टेंस का वैल्यू, इफेक्टिव रेजिस्टेंस का वैल्यू बढ़ाने के लिए हम लोग सीरीज में combination करते हैं। और अगर हम लोग को कम चाहिए रेजिस्टेंस जो भी हमारे पास अवेलेबल है उससे कम, तो उस कंडीशन में हम लोग क्या करेंगे, parallel combination करेंगे। ठीक है, दोनों के अपने अपने फ़ायदे नुकसान हैं। एडवांटेज और डिसएडवांटेज की जब हम लोग बात करते हैं तो स्पेशली हम लोग जब एक घर में सप्लाई यूज करते हैं, इस टाइप का combination करते हैं, तो उस समय क्या एडवांटेज हम लोग को मिलेगा किसमें, या डिसएडवांटेज जो डिसएडवांटेज होगा वो हम लोग देखेंगे, और इससे रिलेटेड जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है वो भी करने वाले हैं।